जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आज मैं आपको ये बताऊंगा कि महाशिवरात्रि पर किस प्रकार से आप हनुमान जी के शाबर मंत्र को तुरंत सिद्ध कर सकते हैं, एक दिन में सिद्ध कर सकते हैं और इस सिद्धि के बाद में आप किस प्रकार से मंत्र का प्रयोग करके अपनी कामनाओं की पूर्ति करवा सकते हैं हनुमान जी से। साथ में हनुमान जी की कृपा आपके ऊपर कितनी ज़्यादा हो जाएगी जब आप इस मंत्र को सिद्ध कर लेंगे, तो ये सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना ताकि कोई भी पॉइंट आपका मिस ना हो जाए। अगर पॉइंट मिस हो जाएगा तो फिर आप बाद में पूछोगे कि ये कैसे करें, वो कैसे करें। तो पूरी डिटेल में मैं वीडियो बनाने वाला हूँ, तो वीडियो लास्ट तक देखना ताकि आपको सारी चीज़ें अच्छी तरीके से समझ में आ जाएं। <clears throat> तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि महाशिवरात्रि का पर्व आने वाला है और महाशिवरात्रि के पर्व पर बड़ी-बड़ी सिद्धियां की जाती हैं। छोटी सिद्धि, बड़ी सिद्धि, हर तरह की सिद्धि साधना करी जाती है महाशिवरात्रि पर। चाहे वो कोई तांत्रिक हो, चाहे वो कोई मांत्रिक हो, चाहे वो कोई ध्यान करने वाला व्यक्ति हो, चाहे वो कोई योग करने वाला व्यक्ति हो, तो हर कोई व्यक्ति अपनी शक्तियों को बढ़ाता है इस दिन, क्योंकि ये रात्रि ही ऐसी है जिसमें आपको तुरंत सफलता मिलती है और ब्रह्मांड की जो सर्वोच्च शक्तियां हैं उनसे कनेक्टिविटी तुरंत हो जाती है और सिद्धि भी तुरंत मिल जाती है। तो इस महाशिवरात्रि पर अगर आप हनुमान जी के भक्त हैं या फिर आप ये सोच रहे हैं कि हम हनुमान जी की सिद्धि प्राप्त कर लेते हैं ताकि हम भूत प्रेतों का नाश कर सकें, या फिर सिर्फ कृपा प्राप्त करना चाहते हैं हनुमान जी की कि एक ही दिन में हमको हनुमान जी की कृपा मिल जाए और बाबा हनुमान हमारे साथ हो जाएं, तो ये सब कुछ संभव है। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको करना क्या है। देखिए, महाशिवरात्रि वाले दिन आपको प्रातः काल में उठना है, शीघ्र अतिशीघ्र। अगर आप ब्रह्म मुहूर्त में उठ सको तो बहुत ही ज़्यादा श्रेष्ठ है, नहीं तो आप थोड़ा बहुत आगे पीछे भी उठ सकते हैं, कोई आपत्ति वाली बात नहीं है। लेकिन ये जो सिद्धि है ये रात्रि काल में ही करी जाएगी, क्योंकि महाशिवरात्रि का पर्व है शिवरात्रि यानी कि शिव की रात्रि, तो इसमें रात्रि काल में ही सिद्धि की जाएगी हनुमान जी की भी। आपको प्रातः काल में उठना है और आपके जो भी दैनिक कार्य हैं उनको आपको निपटा लेना है। उसके बाद में स्नान करके शुद्ध वस्त्र धारण करके सबसे पहले भगवान सूर्य नारायण को आपको अर्घ देना है। एक तांबे के लोटे में या फिर स्टील के लोटे में या फिर मिट्टी का भी हो तो वो, वो भी चलेगा। उसमें आपको शुद्ध जल भर लेना है और गंगा जल डाल करके भगवान सूर्य नारायण को आपको अर्घ देना है, उनको जल अर्पित करना है। उसके बाद में आ जाना है अपने पूजा घर में। पूजा घर में आपको एक देसी घी का दिया जलाना है, धूप बत्ती जलानी है और हनुमान जी से आपको प्रार्थना करनी है, हे हनुमान जी महाराज, आज महाशिवरात्रि का दिन है और आज हम आपकी मंत्र साधना कर रहे हैं, आपकी सिद्धि प्राप्त करना चाहते हैं, आपकी सेवा करना चाहते हैं, तो आप हमारे ऊपर कृपा करिए और हमको अनुमति प्रदान कीजिए।
इस प्रकार से बोल करके आपको हनुमान चालीसा का ग्यारह पाठ आपको करना है। <clears throat> ठीक है, ग्यारह पाठ आपको हनुमान चालीसा के करने हैं वहीं पर बैठ करके, और दिया जला लेना, धूपबत्ती जला लेना और एक जल का पात्र रख देना हनुमान जी के सामने, और जो भी प्रसाद आपको मिल जाए दो चार पाँच रुपए का वो प्रसाद आप रख देना और हनुमान चालीसा के ग्यारह पाठ आपको कर लेने हैं प्रातः काल में। ठीक है, अब सायकाल में आपको क्या करना है कि सायकाल में आपको हनुमान जी के लिए कुछ ना कुछ लेकर के आना है बाहर से। जैसे कि आप भोग लेकर के आएंगे हनुमान जी के लिए। हनुमान जी को आप अगर आप कुछ भी नहीं चढ़ा सकते तो हनुमान जी को एक लाल रंग का आप लंगोट चढ़ा सकते हो, एक लाल रंग का हनुमान जी को अंगोछा दे सकते हो, स्वापी दे सकते हो लाल रंग की, या फिर जो केसरी रंग होता है, जो भगवा रंग होता है, उस रंग की भी आप दे सकते हो। ठीक है, अब ये चीज़ आपको हनुमान जी को देनी है। चोला दे सकते हो तो चोला दे दो, नहीं तो आप सवा मीटर जो लाल कपड़ा होता है, जो संतरी रंग का कपड़ा होता है, भगवे रंग का, वो भी आप हनुमान जी को चढ़ा सकते हो। और हनुमान जी के लिए आप भोग बना सकते हो अपने घर पे भी। अगर घर पे नहीं बनाना चाहते आप या नहीं बन पाएगा आपसे, तो आप बाहर से प्रसाद ला करके हनुमान जी को चढ़ा सकते हो। प्रसाद में आप दो बूंदी के लड्डू आप ला सकते हो हनुमान जी के लिए, वो आपको हनुमान जी को भोग लगाना है। अब फिर सबसे पहले आपको संकल्प करना है अपनी साधना का। आपको उसमें अपना नाम बोलना है, अपने पिता का नाम बोलना है, अपना गोत्र बोलना है। ये सारी चीज़ें बोलने के बाद में आप, आपका उद्देश्य क्या है, किस उद्देश्य से आप ये साधना कर रहे हैं, वो उद्देश्य आपको बोलना है। और फिर अपना उद्देश्य बोल करके आपको जल छोड़ देना है। जब आप संकल्प लोगे तो संकल्प में आपके हाथ में पुष्प होने चाहिए, अक्षत होने चाहिए, चावल यानी कि जो साबुत चावल होते हैं वो, और ग्यारह रुपये होने चाहिए, और हल्का सा जल, हल्का सा जल आपको बस छिड़क लेना है हाथ पे। ठीक है, उसके बाद में वो संकल्प आपको हनुमान जी के चरणों में ही अर्पित कर देना है। फिर मैं आपको रुद्राक्ष की माला से या फिर तुलसी की माला से या फिर स्फटिक की माला से या फिर चंदन की माला से आप इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। मंत्र मैं आपको बताऊंगा, शाबर मंत्र है और एक ही दिन में सिद्ध हो जाएगा ये मंत्र, और उसी दिन आपको हनुमान जी की कृपा मिल जाएगी। हनुमान जी का आशीर्वाद आपके सिर पर हमेशा हमेशा के लिए हो जाएगा। मंत्र सुनिए, मंत्र इस प्रकार है। ओम हनुमान पहलवान, वर्ष बारह का जवान, हाथ में लड्डू मुख में पान, आओ आओ बाबा हनुमान, न आओ तो दुहाई महादेव गौरा पार्वती की, शब्द साचा पिंड काचा, फुरो मंत्र ईश्वर वाचा। मंत्र एक बार दोबारा बोल देता हूँ। ओम हनुमान पहलवान, वर्ष बारह का जवान, हाथ में लड्डू मुख में पान, आओ आओ बाबा हनुमान, न आओ तो दुहाई महादेव गौरा पार्वती की, शब्द साचा पिंड काचा, फुरो मंत्र ईश्वर वाचा।
इस मंत्र की आपको पूरी की पूरी पांच माला करनी है महाशिवरात्रि की रात्रि काल में। पांच माला कर लोगे, मंत्र सिद्ध हो जाएगा। उसके बाद में जब भी आप इस मंत्र का जाप करोगे, यानी कि जैसे ही आप इस मंत्र को ग्यारह बार बोलोगे, हनुमान जी आपके पास आ जाएंगे, हनुमान जी की शक्ति आपके पास में आ जाएंगी। फिर आप किसी भी व्यक्ति का झाड़ा लगा सकते हो इस मंत्र से, कोई भूत से पीड़ित हो, प्रेत से पीड़ित हो, या किसी के ऊपर चुड़ैल डाकिनी शाकनी हो, तो आप इस मंत्र से झाड़ा लगा सकते हो उस व्यक्ति को। इसके अलावा आप इस मंत्र का नियमित रूप से 108 बार जाप कर सकते हो। इससे हनुमान जी की कृपा आपके ऊपर सदा सर्वदा बनी रहेगी। 108 बार नहीं कर सकते तो प्रतिदिन आप इस मंत्र का 11 बार पाठ कर सकते हो। 11 बार इस मंत्र को नियमित रूप से आप बोल सकते हो, पढ़ सकते हो। हनुमान जी का आशीर्वाद आपके ऊपर बना रहेगा। और अगर आपकी कोई विशेष मनोकामना है तो उसके लिए भी आप हनुमान जी से प्रार्थना करके, यानी कि जो आपकी मनोकामना है उसके लिए आपको करना क्या है कि हनुमान जी के लिए प्रसाद ले, ले आना है आपको। मंगलवार के दिन प्रसाद ला करके हनुमान जी को प्रसाद अर्पित करना है और अपनी मनोकामना बोलनी है। और फिर उसके बाद में ग्यारह बार ये मंत्र बोल देना जो मैंने आपको बताया है। आपकी मनोकामना जल्द से जल्द पूरी हो जाएगी हनुमान जी महाराज की कृपा से। और इसके साथ में आपको सिद्धियां भी प्राप्त होंगी इस मंत्र से। हनुमान जी की कृपा मिलेगी, सपने में आपको मार्गदर्शन मिलेगा हनुमान जी की तरफ से। भूत प्रेत चुड़ैल डाकिनी शाकिनी तो आपके घर में, आपके ऊपर, आपके परिवार के ऊपर कभी ज़िंदगी में नहीं आएगी। और जिस भी व्यक्ति का आप इलाज कर दोगे उस व्यक्ति के ऊपर भी कभी दोबारा से भूत बाधा नहीं होगी। तो ये है पूरी की पूरी सिद्धि, बहुत ही शक्तिशाली है। तो ये सिद्धि आप कर सकते हैं, एक दिन में आपको ये सिद्धि प्राप्त हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो अभी के लिए इजाज़त चाहूँगा। इसी तरह की जानकारी मैं आपको देता रहूँगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को शेयर करना। इसी तरह की जानकारी मैं आपको देता रहूँगा। मिलूँगा आप सभी से अगली वीडियो में। जय माता रानी की।